चुनावों में खास तोर पर 36 गड़ से लेकर मद्यप्रदेश और राजस्तान तक चाया हुआ है विपक्ष का आरोब है कि E.D.C.B.I. को चुनावी हतियार की तरह सरकार इस्तमाल कर रही है लेकिन E.D.C. का ये कहना है कि एक के बाद एक हो रहे चापो में पैसों की बरामदगी हो रही है सबसे जादा फोकस इस वक्षटीस गड़ के महादेव गेमिंग आप स्कैम पर है तो आज आई आपको बताते हैं किस तरह से आरोब फ्रत्यारोब का सिलसला इस मुद्दे पर चल रहा है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने कह दिया कि भुपेश बगेल चत्तीस गड़ के मुख्यमंती ने तो महादेव को भी नहीं छोड़ा ब्रश्चाचार के इन संगीन इल्जामों के साथ बीजेपी घेर रही है कॉंग्रिस की सरकारों को दूसी तरफ राजस्थान में भी अशोगेलो के बेटे पर रेज हुए है इन सब पर कॉंग्रिस पार्टी का कहना है कि एक डरी हुई बीजेपी एडी को हत्यार की तरह इस्तमाल कर रही है आकडे सामने आ रहे हैं उसमें एडी का ये दावा है सबसे पहला जो सेट हम आपको दिखा रहे हैं इडी का ये दावा है कि 508 करोड रुपे की बात है और ये आरोप सीधा सीधा भुपेश बगेल पर है और वो इसलिए है क्योंकि इस पूरे बामले में आरोप ये लग रहा है कि आपका जो प्रुमोटर है उसने 508 करोड रुपे महादेव गेमिंग आप के प्रोमोटर ने 508 करोड रुपए 36 गड़ के मुख्यमंत्री बुपेश बगेल को दिये अब आए असीमदास पर ये कैश कूरियर था इस पूरे मामले में और उसके पास से जो बरामद्गी हुई है वो हुई है 5 करोड 49 लाख रुपए तो ये दो किरदार जो इस पूरे केस में है उसको समझ लीजे एक असीमदास जिसके पास से कैश की बरामद्गी हुई 5 करोड 49 लाख और दूसरी तरफ 36 गड़ के मुख्यमंत्री पर आरुप है कि प्रोमोटर ने उन्हें दिये 508 करोड रुपए ये ED का दावा है अब दूसरे आकड़े पर आते हैं और आपको बताते हैं कि जाल कैसे फैला हुआ है इस महादेव गेमिंग आप स्कैम का ये ED का दावा है कि 3033 बैंक खातों के जरिये ये पूरा स्कैम चल रहा था जिसमें अब तक 1035 बैंक अकाउंट्स को ED ने सीज कर लिया और जिन अकाउंट्स को सीज किया है उसमें 49 शहरों में अलग-अलग जगों पर ED के रेड्स हुए हैं 15 करोड कैश इन 1000 से उपर अकाउंट्स में मिला है 15 करोड का कैश और इसी के साथ-साथ जो बरामद्गिया हुई है जो जब्की हुई है वो आपको बताते हुए 191 लैप्टॉप 858 मोबाइल ये सब कुछ महादेव गेमिंग अप स्कैम में ये सब जब किया गया है अब तीसरे मामले पर आईए जिससे हम आपको समझा देंगे कि ये पूरा महादेव गेमिंग अप स्कैम है क्या 2017 में एक वेब साइट की शुरुआत होती है जिसके जरिये ये गेमिंग का फूरा खेल शुरू होता है लेकिन चुकी बहुत लोग इसमें शामिल हो जाते हैं इसी लिए 2019 आते आते महादेव गेमिंग अप लॉंच हो जाता है और अप लॉंच के बाद से ही प्रोमोटर्स का दावा है कि लगभग 99 लाख लोग उनके साथ इस गेमिंग अप में जुड़े हुए हैं और कुल मिलाकर 2022 के बाद से मार्च 2022 के बाद से सारे 400 से ज्यादा लोगों की गिरफतारी इस केस में हो चुकी है 72 केस दर्ज है और पूरे मामले में बॉलिवूड के भी कई सितारों की नावा आपने सुनाओगा रंडवीर कपूर हो कपिल शर्मा हो यहां तक की बादशा जो सिंगर है उनको भी पूछताच के लिए बुलाया गया था तो महादेव गेमिंग आप स्कैम और उस पर चर्चा चारों तरफ है चुनाओवी माहौल में लेकिन कॉंग्रस पार्टी यही कह रही है कि EDCBI तो चुनाओवी हतियार है 36 गड़ में चुनाओवी पारा चरम पर है लेकिन जब से महादेव बेटिंग आप स्कैम में EDCM बगेल पर 508 करोड रुपे लेने का दावा किया है उसके बाद से CAC रण काफी रोचक हो गया है बगेल पर हमलावर बीजेपी फ्रंट कोट पर खेल रही है बीजेपी एदक्स जेपी नड़्डा ने कह दिया पांच साल में बगेल राज में सिर्फ गोटाले ही हुए है और तो और उन्होंने महादेव को भी नहीं छोड़ा जहां कांगरेस होगी वही भरस्टा चार होगा तेर साल से जेल में है बुपेज बगेल की ओएस्टी आप बताईए पांच साल में क्या क्या हुआ यह घोटाले पे घोटाला हुआ कि नहीं हुआ और तो चोड़िये गोठान घोटाला हुआ लेकिन 36गड के मुक्यमंदी बुपेश बगेल विक्चिमकार खेलने के मूड में है उन्होंने बीजेपी को घेरते हुए ट्वीट किया ED ही BJP है और BJP ही ED है बगेल का ट्वीट देखन में छोट लगे गाव करे गंभीर वाला था उन्होंने BJP पर पहले भी आरोप लगाया कि BJP ED को चुनावी हतियार बना रही है इससे बड़ा मजाक और क्या हो सकता है आप किसी सुबे के मुख्य मंतरी पर किसी आदमी से मार पीट के या दवार डाल के बोलवा दो मैं किसी पकड़नूं और बोल दूँगा यदि प्रधान मंतरी के नाम लेने के लिए तो क्या प्रधान मंतरी से पूझताज करेंगे इससे पहले पीए मोदी नेभी महादेव आप घुटाले को सीरे महादेव से जोड़कर तीक अपरहार किया था 36 गड़की कॉंग्रेस सरकार आपको आपको लूटने का कोई मोका नहीं छोड़ रही इन्होंने तो महादेव के नाम को भी नहीं छोड़ा है उधर कॉंग्रेस से पीजी करके बताया कि सीम बगेल ने खुद ही महादेव आप स्कैम की शिकायत केंदर से की थी लेकिन मोदी सरकार ने कोई आक्शन नहीं लिया 24 अगस्त को मानने मुख्यमंत्री बगेल जी ने बहुत विस्तार से व्यापक रूप से प्रेस कॉंफरेंस की थी पूरा चिट्टा खोल के बताया था कि ये ये हुआ महादेव आप में इस प्रकार से जांच हुई इतना जब्त हुआ इतने लोग गिरफतार हुए इतने केस हुए ये कितने महीने हो गए तीन महीने से जादा की बात है उसके बाद केंद्र सरकार ने किसी रूप से इसको बेहन नहीं किया जहां राजस्थान के सिये मशोग गहलोत कह रहे हैं कि बगेल को सियासी साज़िश के तहत फसाय जा रहा है वहीं बीजेपी कह रही है कि बगेल 508 करोड को चुनावी प्रचार में खर्च कर रहे हैं कि यह माले इंपोर्टेंट सर्था हैं इडी इंकमिटेंट सीबी आई एक अमनिक ऑफेंडर के लिए यह बहुत सर्था आउशिक होती है उच्पे ध्याने जा रहा है सरगाने दिराने सरगान बनाने होस्ट ट्रेनिंग करने और तंग करने के लिए हो रहा है इसका जंता अपने एक लिखित बयान में यह कहा है कि अब तक महादेव आप के प्रमोटर्ज ने 36 गड़ के मुख्यमंत्री भूपेश भगेल को 508 करोड रुपया रिश्वत दी है कैश कूरियर असीम दास को एडी ने 5 करोड 49 लाग कैश के साथ राइपूर में किरफतार किया थे उसके बाद ही असीम दास ने एडी के सामने सबूत देते हुए दावा किया था कि उसने बगेल को 508 करोड रुपय महादेव आप के प्रोमोटर की तरफ से दिये थी केंडरी सरकार इस कैम को बहुत गंभीरता से ले रही है उसने सट्टेबाजी से जोड़ी 22 वेबसाइट और आप पर टान लगा दिया है ये पूरा मामला 5-6,000 करोड का बताया जा रहा है जिसमें आए दिन नए नए खुलासे होने से कई बड़े नाव बेपरदा हो रहे हैं आज तक प्योरो सुदानशुत रिवेदी जी अब चुनावों में गिने हुए दिन बच गए है और ऐसे में जब ये शिकंज आउनी मुख्य मंत्रियों पर कस्ता हुआ दिख रहा है जहां जहां चुनाव होने वाला है तो कॉंग्रस पार्टी आरोप लगा रही है कि आपने अपने चुनावी हतियारों को मैदान में उतार दिया है लडाई है एडी सीबी आई से कॉंग्रस पार्टी की देखिया अंजिना जी जो 36 गड़ में प्रकरण उभर के सामने आ रहा है वो अपने आप में अभीनव है और अद्बूत है कभी कभी क्या होता ने कोई खिलाडी होता है या कोई अपराधी होता है तो वो अपना ही किर्थिमान धुस्थ कर सकता उस फील्ड में उसको इतनी दक्षता होती है तो कररप्शन के छेतर में भष्टाचार के छेतर में पॉंग्रेस ने इतने बड़ बड़े किर्तिमान बना लिये हैं कि अब ये खुद अपना ही रिकार्ड धोस्त करके चेंपियन बन के उभर के आते हैं। जो तप्चे सामने आया है तो हवा में तो नहीं है। अगर आप इस रिष्टी से देखें तो उसमें सीधे सीधे आपको पैसा भी दिखाई पॉड़ा है। से लेके आज तक जब कॉंग्रेस के बड़े नेताओं ने भर्ष्टाचार के आरोप में कचेहरी और जाच एजनसी के चक्तर नकाटे हो। मनमोहन सिंग टू पीवी नर्सिमार आओ। मराव की सरकार और दो सरकारी जो इनके सपोर्ट पे चली यानि देवगोडा जी और गुज्राली बता दें क्या उस समय चुन चुन कर कॉंग्रेस के बड़े बड़े नेता नहीं गए। पुर्धान मंत्रियों बढ़ भरस्टाचार की आरोप लगे तो वास्विक्ता क्या है कि भरस्टाचार की कहानी खांदानी है। ये फित्रत बहुत पुरानी है। इस समय इस से भचने के लिए ये चुनावी और इस प्रकार की बात कहने का प्रयास करा। एक कोट आपको बताती हूँ, मुझे बताईएगा कि ये लाइन किसने कही थी। क्योंकि आप तो वैसे भी पुरानी बातों को अच्छे से याद करके रखते हैं। जिस 36 गड़ की बात हो रही है, वहीं के एक नेता ने कहा था कि पैसा खुदा तो नहीं लेकिन खुदा से कम भी नहीं। क्या था उस नेता का नाम और कौन सी पार्टी का था। अजुनाजी आप में बहुत अच्छा सवाल पूछा है तो मैं भी कहना चाहता हूँ। एक टेप में आया था कि कॉंग्रेस पार्टी तो अपनी दुकान है, कि किस ने कहा था। और किस पार्टी के लिए कहा गया आता किसी पार्टी के लिए कहा गया कि अपनी दुकान है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ हाँ वो निता थे और इस वज़े से उनका इस्तीफा भी हुआ और इसकी वज़े से वो 36 गण के मुख्यमंतरी बनने वाले थे वो नहीं बने बगर मै पूछना चाहता हूँ उस दुकान का क्या हुआ उस दुकान में अब महबत के सामान सजने लगे जिस दुकान के बारे में कहा गया था कि पत्रकार लोग तैय करते थे कार्पोरेट लॉबीस्ट तैय करते थे कि मंतरी कौन बनेगा और उन भी भागों का मंतरी जिन से उन का कायदा बात हो रही है ये डिपार्टमेंट किसको मिलना चाहिए ये इसको मिल जाए तो ठीक रहेगा इसी लिए मैंने सिर्फ सिंपिल बात और आप में जो कही है अजना जी बिलकुल वो हमारे एक नेता थे जो सांसत थे और मैं तो आप से कहूं अगर भारत के इतिहास ने ए कि संसत के अंदर अविश्वास प्रस्ताओं के मामले पे कानूनी करवे नहीं हो सकती कॉंस्टूशन हिमेलिटी है तो ये तो सरवोच नेहले से साबित भरष्टाचार और दूसरा हाई कोड के द्वारा साबित भरष्टाचार श्रीमती इंद्रा गांदी जी को चुनावी धांदली और भरष्टाचार का आरोपी सिद्ध कर दिया गया 1975 में और उसके बाद अमर्जंसी लग गई तो ये मैं कोड के जज्जमेंट की बात कर रहा हूँ बयान की बात नहीं कर रहा हूँ चीक है चलिए रोहन जी अब आपकी बार ये दो प्रश्ण आपसे सीधा करूँ एक प्रश्ण तो ये है कि वो बता रहें कि जब पूरवर्ती यूपिय की भी सरकारे रही है तो जादा तर भर जो भरष्टाचार के मान दे ते या तो क्षेत्रे दलों पर थे किस तरह से disproportionate assets केस का इस्तमाल होता था चाहे समाजवादी पार्टी हो मायावती हो उदर चारा घोटाला लालू प्रसाद यादव के खिलाफ और Congress पार्टी के भी लेताओं के खिलाफ उनका या रोप है कि जब बीजेपी की सरकारे नहीं थी तब भी ब्रश्टाचार के मा और साखतार पैसे वसूले जा रहे थे चतीज़ गड़ सरकार की करदह को करा किन फाजना कछी आजली पहली बात तो जो सुदान 스जी ने कहा के बाज अरन की नहाई कृती माँ स्थापित कर दeton कर दो बात कुरा देश देख रहा है कि जो चार राज ओच पांच राच्व म सुजी ने कहा कि नई किर्टीमान स्थापित करें जिस प्रकार कर देख और यह उतना सब कुछ करने के बाद भी जन्ता ले करारे तरीके से बाज़पा महश्ता यहां है राजस्तान और 36 मध्यप्रदेश जहां पर व्याक्वम घोटाला हुआ इतना बड़ा जहां पर CBI की जाच हुई वहां पर इडी नहीं जाएगी क्योंकि बाज़पा की सर्कार है त्यलंगाना में इडी ज oyster लिए करकान के दो इसको लिए को उने वालीं थी पर हुई नहीं तो वहां पर भी इडी नहीं जाएगी तो 이ी कहाँ जाएगी जहां पे भी बाज़पा की सट्जा खत्रे में वहाँ पर झिल जाएगी और जब जब जनता से बाज़पा ड़ती है तब तब वो एड़ी को आगे करती है तो मैं धन्यवाद चाहूंगा भाजपा का कि एक प्रूफ है कि उन्होंने हार का स्विकार कर लिया और बात आई इस मुझ्डे की बात पर आ रहा हूं अगर प्रियमेले की हम बात करें प्रिवेंशन ओप मल्लोंडरी की तो ये तो उसका एड़ी का पुरा कारेक्षेत्र है तो फरवरी से लेके अभी तक ये सरकार भी क्या किया वो एप भी बेहन नहीं हुई चाइना की आप अपने बेहन कर दी और ये आपको आपने क्यों पहन हुई है परवरी से तस्वीरे गुम रही है अब तक सरकार भी क्या किया जो 36 सरकार के उपर आप सवाल उठा रहे हैं उन्हें तमसे कम साड़े 400 लोगों को इस मामले में गिरफतार किया मेरे पास ये न्यूज है जून के अंदर लुकाउट नोटीस दारी किया आपने क्यो गिरफतार नहीं किया दूबई के साथ हमारी प्रत्यापरण संदी है आप जाके उनको गिरफतार करते क्यों पर आपको रोकना नहीं है आपको करप्चन नहीं रोकना है ये रिष्टा क्या कहलाता है आपके मा महीन की फोटो इनके साथ वाजिब होती है आपको जवाब दे उस व्यक्ति के बयान पे CM के उपर आप आक्षेप करते हैं और आप मानते हैं कि 36 गड़ की जनता आपको छोड़ देगी नहीं माप करेगी जो 10-15 सीड भी आने वाले थी आप अंडे की और आगे बढ़ रहें 36 गड़ रहें मादेव एप आप बैंड नहीं कर पाए हैं हम कल आप बैंड करतें इसको क्या मैसेज देना चाने जनता को समझ में नहीं आ रहा है क्या इतनी बॉकलाट अंजना जी लोक तंत्र में ठीक नहीं होती है पुरा देश समझ रहा है कि सिर्फ दो ही राजियों में अगर इडी जात आप के समय पर ऐसे ही की गए आप शेव को माप नहीं करती है इडी की भी प्रोसीजर होती है और इडी प्रेस्ट जारी करता है और यह जो सुबं आपने मेरे को सवाल पूचा सुबं सोनी इडी की प्रेस्टोट में लिखा गया है कि ही इस वन ओप दा हाई रेंट ऑफिसर हो तो आप अज सुबं सोनी का अदूज का वीडियो को रिलीज होता है वो भाजपा रिलीज करती है जिसमें वो वह मालिक बन जाता है अग्या अगर सुबं सोनी मालिक है तो अभी तक इडी की कारवाई उसकी क्लाब स्कियो नहीं और आप तो यह जो सारी चीज़ेश दिख 높ी अंजनाजी पुरेश समझता है यह बाद्यपा की बॉखलाट है उनको बुछने वाला होता थे बड़कता है तो यह फपड रहा है पड़क रहा है यह पड़कन जुए की है तीन तारीकों 36 गड़ की और पूरे देश की जनता पांच राजी जनता हमेशा के लिए सांथ कर दी अगर शुभम सोनी के विडियो को भारती जनता पार्टी कोट कर रही है तो उसको अरेस्ट क्यों नहीं कर रही है अगर वही है महादेव यह गेमिंग आप का मालिक तो देखे एजेंसियां क्या कर रही है तकनीकी और कानूनी आधार के ओपर वो कारवाई कर रही है शुभम सोनी का जो वीडियो आया है वो वीडियो तो दुबई से आया है तब उनको सोच समझ के बोलना चाहिए अगर कोई विदेश में है और उसको पकड़ा गया है तो उसक हम शुभम सोनी नाम के किसी व्यक्ति को नहीं जानते हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है ये ना बोल के वो कह रहे है अरे इससे आदा मजाक की बात क्या हो सकती है यानि एक गंभीर कहरे आरोप को ट्रिविलाइस करने का प्रियास उनकी तरफ से हो रहा है और मैं एक और बात कहह दूँ महतवफून बात यह एडी जाश करेगी सरकारी एजर्डे क्रोड़ के देशों में जाता है प derrière पर पैसा यहां से खाड़ी के देशों के रूटसे पैसा आ कैसे रहा है चुनाओं में और पांच करोड़ बरामध भी हो जाता है और कुनहामें रोहन गुपत के वोलकर रिपोर्ट दोहजार साथ कि सब्दा मुसें के एराक से तेल के कूपन कॉंग्रेस पार्टी के पास आए जिस पर नेटवर्सिंग का इस्तीफा याद है आपको कि नहीं और फिर वो उटावियो कौट्रोची किस जमाने में राजीगवानी जी के दमाने में और यू तो मैं जानना चाहता हूँ कि ये कौट्रोची हमारे बच्पन से लेके उसके बाद वोलकर से लेके गाइडो हशके से लेके क्रिश्चन मिशेल से लेके ये शुभम सोनी तक ये आपके घस्ताचार के तार समुंदर पार से कैसे जुड़े रहते बता दीगे फिर मैं कह रह कि पिछले 40 सालों से ये कहां से कहानिया निकल नहीं है कि समुदर पार के व्रश्चाचार के साथ कॉंग्रेस के तार जुड़े रहते हैं आज से कुछी तेर बात सुधान्शु जी भोपाल से राज तिलक है और हम बड़ा तालाब के सामने खड़ें एक बार राजा भोच की प्रतिमा जारा दिखा दीजिए मूर्ति है नियाई की मूर्ति है एक ऐसे राजा के शासक के रूप में उन्हें जाना जाता था जो नियाई की बात करते थे और इसलिए नियाई की बात में तो फिर समानता आना चाहिए न एजेंसियों की नजर में यह जो उन्हीं राज्यों में इदी का पहुंचना है राफाइल का मुद्दा था। रोग जाए, मैं आ रही हूं, आप इस पर भोलिएगा राफाइल का मुद्दा था। 2019 में आप लोगों ने सारी तोपे निकाल दी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, राफाइल सौदे को लेकर, ये आप पर ओनस था, ये बीजेपी पर उस वक्त ओनस था कि उनको प्रूफ करना था कि नहीं ये आरोप हम पर गलत है आपके लगाए हुए आरोप उन पर 2019 के चुनाओं में नहीं चिपके ऐसे ही अगर आप जनता के दर्वार में जाएंगे तो हो सकता है वो आपको प्रूफ करना पड़ेगा जिस पर आरोप लगता है इस तरह का उनस उस व्यक्ति पर होता है कि वो अपने आपको सही साबिस करें ना की कहदे की एजन्सियां जानबूच कर हमें हर बात में साजिश तागेट ऐसा नहीं के भी चुनाओं के वक्त ही हो रहा है पांच साल में भी बीच पीच में होता ही रहता है कही ना कहीं अगर सब ऐसा बोलने लगे तब तो एडी के दफ्तर में ताला लग जाना हो गया है अरे भाई साब आज की बात कीजिए ना सवाल को आज हम 36 गड़ पर बात करें और अजना जी बहुत सभी सवाल आपने पूछा दी कि कोई भी एजन्सी होती है उसकी विश्वस्तियता प्रूव करना उस सरकार का काम होता है हमने सबने देता है मैं हमेशा कहता हू कि 5422 जो PMLA के केस में उसमें से 34 जो केस है बाज़पा के छोटे बूटे निते का खिलाब है बाकी कोई भी बाज़पा के उसके अंदर नहीं है आज इडी को अगर ये मैं आपको वापस रिपीट करा हूँ फरवरी 2023 में इस आदमी की शादी होती है 200 करोड का खर्श किया ज जून में 36 कर सरकार ने लुकाउट नोटीस जारी किया इनके खिलाब तो मुझे बता ही जून जुलाई ऑगस सब्टेंबर ऑक्तोबर नवेंबर में हम करे हुए तब तक सरकार ने इडी ने क्या क्या वापस मैं बोल रहा हूँ दूबई के साथ अमारा प्रत्यावरोपन स सब्सक्राइब है आज क्या सरकार ने प्रयास किया इन लोगों को बुबई से यहां पर वापस लाने कि शुबहम सोनी के वीडियो की बात करा बीजेपी सब्सक्राइब किसे कहें एक सिंपल सवाल है और इडी को बताए कि क्या बुपेश बगेल जनता के सामने आकर बोलें कि मैं शुबहम सोनी नाम के किसी व्यक्ति को नहीं जानता हूं मेरी आश्यक उससे मुलाकात नहीं हुई है इस तरह की बात क्यों नहीं आ रही है बिल्कुल आज आप अपने प्रेस कोंफरेंस देखी नहीं है आज ही देखिए आपने देखिए उन्होंने आज प्रेस किया तो इसका मतलब सुभबं सोनी मालिक है और सौरभ की साधी में अपने नौकर की साधी में डाइसो कर गर्ज किया ये इनका बयान है आपे सुना नहीं है वुपेश बगल जी ने क्लियर वी का कि रिश्ता क्या खेलाता है आप बताए कि सुभं सोनी हो या रभी उपपल हो या चंद्रा करो इसके बाज़पा से क्या रिलेशन है हम तो सामने आक्षेप कर रहे है जब मा महीं की तस्वीरे उनके साथ में है चंद्रा कर के साथ में इनके मा महीं की तस्वीरे बाज़पा उसका जवाब नहीं देना चाहिए रमन सीम के सामने रमन सीम के साथ में असीम क इंद्धा की तस्यूर हैं किआ बाजडपा को जवाब नहीं देना चाहिए.. रुप्ता है.. पेखे अध्य हमारे। व हुँमुमुमखी शादियां रचा रहे है वी देश में. इडी उनके सामने बड़ा हसाहाई दिखता है लेकिन यहां पर जब बात पुलिटिकल नेताओं की होती है तब वो कौरन आके कह देता है कि 508 करोड रुपे लेने का इल्जाम है भुपेश मगेल का अब आपको तथ्यात्मक रूप से ये प्रूफ करना होगा ना वरना ये ज जारे जाके इतने इतने पैसे उडा रहे हैं फिल्म स्टास जा रहे हैं बॉलिवुड के फिल्म स्टास जा रहे हैं वहाँ पर सिंगर्स परफॉर्म कर रहे हैं बड़े बड़े उनके खिलाब कुछ नहीं हो रहा है पूछताच के लिए अब जाकर उन्हें बुलाय जा रह पहले तुम्हें रहोजी को बात बता दू मिननेत तो सिर्फ आपकी पिछली 4 सरकारों की बात कहीती। और यह पार्टी के रहिए ये कि क्लारड के जमाने से ब्लैकंड ऑइट के जमाने में चले जाए। आप पता नहीं, मगर आप तो वो पार्टी है जनाब, कलर्ड और ब्लाक और वाइट तो छोड़िये, आप तो वो पार्टी जो इस्टिल फोटो के जमाने में जाना चाहते हैं, फार्टे से कूद के जाते हैं, सथांता अंदोलन हमने लड़ा था, यानि जब के वर फोटो का नाम लेके पैसा कहना, और असीम दास ने भी कहा कि मैं तो सिर्फ कोरियर हूँ, यानि मैं तो सिर्फ मालवाख हूँ, मुझे बताया गया है कि कोई सीनियर, कोई पॉलिटीशन, मिस्टर बगहेल, उसने भूपेज बगहेल ने का मिस्टर बगहेल काई पैसा है, उन तक मानी हुई बात है, आपने कहा प्रत्यरपण संदी है, तो प्रत्यरपण संदी के लिए गहरे तथ्ये, आपको फैक्स इखटा करने पड़ेंगे, फिर कोट की प्रोसीडिंग में जाना पड़ेगा, और उसके बाद आप मूफ कर सकते हैं, तो मानी हुआ था, विदेश में अगर कोई घटा करम हुआ तो आप स्वैम कह रहें, कि फिल्म स्टारों से पूछता चुई, बहुत सारे लोगों से पूछता चुई, तो एडी मानदारी के साथ उन तक्ष्यों कोई घटा करने में लगी हुई है, इसलिए मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, कि टेक्निकल प पूछे, दिल्ली को लेकर, कि केजरीवाल सरकार में घोटाला किया है या नहीं, तो कहेंगा, हाँ घोटाला किया है, तो उनके ओपर कारवाई हो रही हाँ, हाँ जी सही है, तो केजरीवाल कह रहें, नहीं जी गलत है, अब यहाँ पे मेरे खिलाफ गलत है, इसलिए मैं जैसे आरोप न लगे हो कि उसे जाच एजनसी और कोट के चरी के चक्र काटने पड़े हो इसलिए हम कह रहे हैं जैसे साफ साफ हम लोग अपने बच्पन में पूछते थे कि राजीव गांदी कहे कि वो कोट्रोची को नहीं जानते वैसे आज हम पूछते हैं कि भूपेज अकेल कहें कि मेरा शुबं सोनी से कोई संबंद नहीं है पर पता है कि बैठा हूं दिल में इतने राज छुपाए जरा सा जबान हिलाओं तो दिल डगमगाए इस डर की वज़े से नहीं बोल पा रहा हूं जब इंडिया इलाइंस की दो बात करने बिल्कुली बेमानी है एक सेगंड सर्थ इस पर इस पर क्यूंकि यहीं अखिलेश यादव आकर मध्यप्रदेश में कह रहे हैं कि यह कॉंग्रेस वाले ठगते हैं कॉंग्रेस बड़ी चालू पार्टी अकिलेश यादव के रहे हैं यहीं पर अभी चुनाओं में अब कितने महीने बचे हैं उदर तीन-चार इदर दो-तीन महीने बचे हैं लोग सबाद चुनाओं में गटबंदन आप लोगों को चालू पार्टी ठगने वाली पार्टी क कि अन्तर आतमा में कहिए उनकी थोड़ी, पाद 10 प्रते fellowship सा सच्चाई बची है। ज्यादा बोलने के चकर में सच बोल देता है। उन्होंने कहा कि ED को पुरा inquiry करना पड़ेगा, बिल्कुल, ED तो busy है, ED तो राजस्तान में busy है, ED 36 गर में busy है, ED के पास समय कहा है कि जो फरवरी में जो शादी हुई, फरवरी 2023 में जो शादी हुई, उसकी जाच ED नवंबर तक नहीं कर पाई, ED ने press note जो जारी किया, भुपेज बगेल के खिरा होता है, तब ED का तीन तारी को press note आता है, तो जवाब तो आपको देना है, ये सयोग नहीं है, भाजपाई प्रयोग है, और मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई, आप में हिम्मत है, आज गुपेज जी ने कहा, press note करके कहा, ये रमन सी के साथ अमने तस्वीर असीम दास्की करी, आप में हिम्मत है, आपके किसी नेता के टीवी के आप सामने बात करने की आप में हिम्मत नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि आप चुनाव पूरी तरह से आर रहे हैं, और दूसरी बात, आपने एक और मुद्दाकार लिकर कान की बात, देखें ये बाजपाई जो नहींती है, मैं आज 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 को स्टाफ परदा फास कर दूगा, हंजरा जी, एक ही केस है लिकर केस, जिसमें अरजबीन केजरिवाल का भी नाम है, और कवीता का भी नाम है, और कहीं मिटिंग साथ में हुई है, एक के खिलाब वहां पे वारेंट आ रहा है, उनको बुलाय है, जिसका बड़ा प्रष्टाचार आपने नोट किया हो, जो भी बाजबा के वाशिंग में निशन अंदर जाता है, साप होके निकल जाता है, पर पुरा देश समझता है, आपकी नियत में खोट है, आप पे देश भरोसा नहीं करेगा, कितना भी कर लो, कितने भी कर ले त जनार्वन का जो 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 वर्डिक्ट आएगा, वो ही बाजबा के मुपे एक तमाचा होगा, वाजबा के लिए स्टीख होगी, इस पतार की और सी राजबिती ना करें, लोग तंत्र के चुने होए मुख्यमंत्री के खिलाब, आप सिर्फ करने से पहले, आपकी विश्वस् सवाले सवाल को आपने अंसुना कर दिया एक दम, बिल्कुल, नहीं वो भी जवाब दे देता हूं, उसका भी जवाब देता हूं, देखिए, हमने पहले भी कहा, कि जो हमारा अलाइंस है, वो राज राष्टिय चुनाव, लोग सबा चुनाव के लिए है, उसका हमने प्रे अगर बाजवपा के नेता के सामने मज पे बैठके तो उनकी डिपोसिट चली जाएगी, उन्होंने पीछा चुडा लिया, NDA में से AIADM के सबसे बड़ा घटक दल, उसने पीछा चुडा दिया, NDA पर Non-Democratic Alliance, वहाँ पे सिर्फ एक नेता है, बचाई नहीं यह कुछ, इस आप इंडिया की बात करें, सवाल उनको पूछिए, जो 38 लोगों को इखटा करके आनन पानन में मिटिंग की थी, आज 38 में से कितने बच गए, कोई नहीं बचेगा, जो तोड़ी हुई पार्टी, वही आपके साथ बचेगे, क्योंकि आप भश्मा सूर्य आपको जो भी ट देखे, आरोप विपक्ष का ये है कि बीजेपी के नेताओं के खिलाफ आप एक तो जाच को आगे ले जाते ही नहीं, आप ने कहा कि इतिहास रहा है, जितने भी मामले ऐसे आते हैं, वो कॉंग्रस पार्टी के ख्षेत्र दलों के निकलते हैं, लेकिन बंगारू लक्षमन रहे हो, या जिनका निधन हो गया, जिनका मैंने कोट किया था कि पैसा खुदा तो नहीं, लेकिन खुदा से कम भी नहीं, दिलुप सिंग, जुदेओ साइब, ये सारे बीजेपी के नेता थे ना, अब ऐसे में सवाल ही उठता है कि आप सबको एक तरीके से क्लीन चिट दे दे, ये भी ठीक नहीं है, ऐसे नेताओं के खिलाफ क्यों नहीं जाज के मामले होते हैं, जो भारती जनता पार्टी के नेता है, सब को आप पहले से क्लीन चिट दे देंगे, नहीं, सारा ब्रश्टा चार उदर ही हो रहा है, देखे, पहले तो मैं बताओं, जो रोहन प्रश्टा चार छूटता ही नहीं है, लगातार बरस बरबरस सरकार दर सरकार दर सरकार चलती चली जाती है, हाँ, मगर अब जो आपने बात कही, देखे, मैं एक और फैक्ट बात कहूं, आज वो पुरानी बात हो गई, मैं दर्शकों से कहना चाहता हूँ, बंगारू लक् पैसा लिया, मैं बहुत कहा हूँ, हाँ, पैसा लेते हूँ, वो ऐसी कोई पोजिशन में नहीं था, उस लिज़न को प्रभाविट कर सके, फिर भी हो गया, इसलिए वो एक अलग विश्य हमार हम स्विकार करते है, मगर मैं पूछना चाहता हूँ, आपने बंगारू लक्ष अडवानी जी पे, जोशी जी पे, उमाभारती जी पे, विने कटियार जी पे और बहुत सारे लोग जो कि अब अशोक सिंगल जी के, उसके बाद जब ये आए, तो फिर वो तथा कतित हिंदू आतकबात के फरजी केस लगाने चुरू किये, अगर ये आरोप लगा पाए, तो केवल फरजी उन केसों में, कभी भरस्टा चार को लेकर उंगली नहीं रख पाए, और इनकी सरकार रहते हुए, भरस्टा चार के उपर इनके उपर उंगली नहीं उठी, जंता का हाँ, इनके गिरेबान तक पहुँच गया.